जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Exampar यूट्यूब चैनल में। आज की क्लास में लेकर आए हैं आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो आज से जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो है अपनी नौ बजे क्लास होनी थी, ये आज जो है दस बजे हुई है, कुछ कारण से लेट हो गई ये क्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। और कल से अपनी नौ बजे भी होगी और दस बजे भी एक न्यू क्लास जो है अपनी शुरू होगी, तो याद रखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण क्लास को, और वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर लें। hindi sahitya में तीन हजार प्रश्न की पीडीएफ जिनके लिए परचेस करना है तो वह संपर्क कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर चल रहा है nine three double nine double five three nine double six पर आप संपर्क करिएगा। पीडीएफ उपलब्ध है तीन हजार प्रश्न की। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, गार्सा द तासी के इतिहास ग्रंथ दा ला लिटरेचर इंडो हिंदुस्तानी का दूसरा संस्करण कब प्रकाशित हुआ था? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर एक दिया गया है और एक में आप सभी का सही आंसर क्या होगा। गार्सा द तासी का इतिहास ग्रंथ कौन सा है? दा ला लिटरेचर इंडो हिंदुस्तानी, इसका दूसरा संस्करण कब प्रकाशित हुआ है? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का सही आंसर है अठारह सौ इकहत्तर। आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर जिन्होंने भी चयन किया है सी वाला विकल्प, उनका यहाँ पर सही आंसर अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। hindi sahitya के इतिहास लेखन का सबसे पहला प्रयास फ्रेंच विद्वान गार्सा द तासी ने किया था और इन्होंने इस्तवार दा ला लिटरेचर इंडो हिंदुस्तानी शीर्षक से फ्रेंच भाषा में hindi sahitya का प्रथम इतिहास लिखा जो उन्नीस सौ उनतालीस में प्रकाशित, सॉरी अठारह सौ उनतालीस में प्रकाशित हुआ था। और इनका द्वितीय भाग जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाशित हुआ और इस ग्रंथ के द्वितीय संस्करण का जो प्रकाशन है वह उन्नीस सौ इकहत्तर, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ सैंतालीस में, फिर अठारह सौ इकहत्तर में जो है हुआ, जो तीन भागों में विभक्त हो गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है, आप सभी का यहाँ पर देखिएगा क्या दिया है क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ये पढ़ लेते हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य भी अपन पढ़ते जाते हैं, जैसे गार्सा द तासी। गार्सा द तासी जो है इन्होंने अपना ग्रंथ लिखा था इस्तवार दा ला लिटरेचर इंडो हिंदुस्तानी। देखिएगा इसका, इनका साहित्यिक इतिहास ग्रंथ है ब्रिटेन और आयरलैंड की प्राच्य साहित्य अनुवादक समिति की ओर से पेरिस में मुद्रित हुआ था और इस ग्रंथ में हिंदी और उर्दू के अनेक कवियों का वर्णन अंग्रेजी वर्णक्रम में है। इस ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने hindi sahitya ka itihas शीर्षक से किया था और ये पूछा ही जाता है इसका हिंदी अनुवाद किसने किया है? लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने। किस नाम से? हिंदू साहित्य का, hindi sahitya ka itihas।
हिंदी साहित्य के प्रमुख ग्रंथ और भी हैं, जैसे the modern vernacular literature of Hindustan, ये ग्रियर्सन का ग्रंथ माना जाता है। हिंदी काव्य काव्य संग्रह ये महेश दत्त शुक्ल का ग्रंथ है। शिवसिंह सरोज शिवसिंह सेंगर का ग्रंथ है और मिश्र बंधु विनोद, ये मिश्र बंधुओं द्वारा लिखा गया ग्रंथ है। मिश्र बंधु तीन भाई थे, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी। ये तीन भाई ने जो है मिलकर इस ग्रंथ को लिखा है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दो दिया गया है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया है? क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर दिया गया है। दीपक जी, तनु जी, प्रिया जी, नीलम जी, आप सभी के यहाँ पर कमेंट देखते जा रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है गारसा दा तासी। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, गारसा दा तासी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर अब भी अपन ने पढ़ा था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर दिया गया है कि हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान कौन है? हिंदी के प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान पूछा गया है। जो, जोशुआ कैटलर है, किशोरी दास वाजपेयी है, जॉर्ज ग्रियर्सन है, कामता प्रसाद गुरु है। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, सभी लोग जुड़ते जाइएगा टेलीग्राम से। नया टेलीग्राम अपना जो बना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान है जोशुआ कैटलर। विकल्प ये वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी का प्रथम व्याकरण लिखने वाले विद्वान जोहान्स जोशुआ कैटलर हैं। डच ईस्ट इंडिया कंपनी के राजदूत बनकर भारत आए थे ये, और उन्होंने अपने देशवासियों को भारत में व्यवसाय के सुविधा की दृष्टि से हिंदी का सामान्य ज्ञान कराने के लिए व्याकरण की पुस्तक हिंदुस्तानी ग्रामर लिखी थी, जो 1715 ईस्वी के आसपास प्रकाशित हुई थी। इस ग्रामर की रचना डच भा-, डच भाषा में की गई थी। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर चार दिया गया, हिंदी साहित्य के इतिहास को व्यवस्थित रूप देने का श्रेय किसको है? क्वेश्चन नंबर चार में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। लीला जी, आनंद जी, कल्पना जी, कुमुद जी बताइएगा। शिवसिंह सेंगर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर जॉर्ज ग्रियर्सन या फिर मिश्र बंधु। क्वेश्चन यहाँ पर चार है और चार में सही आंसर है रामचंद्र शुक्ल, बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल यहाँ पर सही आंसर है। इन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास को व्यवस्थित रूप देने का श्रेय प्राप्त है। इन्होंने hindi sahitya ka itihas जो कि उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था लिखा, जो नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया था, जिसे आगे परिवर्तित एवं विस्तृत करके एक स्वतंत्र पुस्तक का रूप दे दिया गया। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है पांच, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ में कालों के नामकरण का आधार क्या रहा है? ये चयन करना है। कविता काल, युग प्रवृत्ति, प्रमुख ग्रंथ या इनमें से कोई नहीं।
चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पांच में विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। युग प्रवृत्ति आप सभी का सही आंसर है। क्या है सही आंसर? युग प्रवृत्ति आपका सही आंसर है। नामकरण का जो आधार रहा वह युग प्रवृत्ति रहा। इन्होंने इसी प्रवृत्ति के आधार पर ही hindi sahitya के इतिहास के कालों का दोहरा दोहरा नामकरण करते हुए चार कालों में जो है बांटा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छह देखते हैं कि रामचंद्र शुक्ल का hindi sahitya ka itihas मूलतः किस कृति की भूमिका के रूप में लिखा गया था? छह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। हिंदी कोविद रत्नमाला, हिंदी शब्द सागर, हिंदी विश्वकोश या धर्मशास्त्र का इतिहास। थोड़ी सी क्वेश्चन ब्लर हो गए हैं, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह में सही आंसर बताना है और छह में आप सभी का सही आंसर है हिंदी शब्द सागर। आपका बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी शब्द सागर आप सभी का सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया सात, इतिहास लेखन की सबसे विकसित पद्धति कौन सी मानी जाती है? सात में यहाँ पर चयन करना है। सभी लोग बताएंगे, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है बताइए, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है कि हिंदी सॉरी इतिहास लेखन की सबसे विकसित पद्धति आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सी मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है साथ में विकल्प नंबर एक विधेयवादी पद्धति। कौन सी? विधेयवादी पद्धति आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। इतिहास लेखन की सबसे विकसित पद्धति मानी जाती है। रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास साहित्य इतिहास ग्रंथ इसी पद्धति पर लिखा है। और अगला क्वेश्चन है शिवसिंह सरोज का रचना काल बताना है। आठ में चयन करिएगा, कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्रिया जी, भावना जी चयन करिए। शिवसिंह सरोज का रचना काल आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा वह माना जाता है अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी। विकल्प नंबर ए वाला आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी आप सभी का सही आंसर है। शिवसिंह सरोज जो कि शिवसिंह सेंगर ने शिवसिंह सरोज नाम से हिंदी भाषा का इतिहास ग्रंथ रचा है। इसमें लगभग आठ सौ अड़तीस, लगभग एक हजार जो है आठ सौ अड़तीस, लगभग अगर एक आठ सौ अड़तीस नहीं दिए रहे थे तो लगभग एक हजार जो है भाषा कवियों का जीवन चरित्र एवं उनकी कविताओं का उदाहरण इसमें दिए गए हैं। किसमें? शिवसिंह सरोज में, जिसका रचना काल अठारह सौ अठहत्तर है। अगला क्वेश्चन है आंग्ल भाषा में लिखा गया hindi sahitya ka itihas sketch of hindi literature के लेखक कौन माने जाते हैं? नौ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है।
क्या होगा आप सभी का सही आंसर? सॉरी ये गलत हो गया है, सॉरी सॉरी यहाँ पर ये इसका प्रकाशन इसमें गलत दिया गया है, अठारह सौ अठहत्तर नहीं, अठारह सौ जो है अठारह सौ अठहत्तर यहाँ पर दिया गया, लेकिन अठारह सौ तिरासी मिलता है, तो इसमें अठारह सौ अठहत्तर जो है दिया गया है, अठारह सौ तिरासी इसमें मिलता है, सब सभी जगह जो अठारह सौ तिरासी में मिलता है, लेकिन बिल्कुल बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर अठारह सौ तिरासी दिया रहता है, गलत हो गया ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन नंबर नौ में, नौ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बी वाला विकल्प, यानी कि पादरी एडविन ग्रीव्स आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। बी वाला विकल्प है, जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर, सही आंसर होगा। देखिएगा आंग्ल भाषा में लिखा गया hindi sahitya ka itihas स्केच ऑफ हिंदी लिटरेचर के लेखक जो हैं पादरी एडविन ग्रीव्स हैं और पादरी एफ ई के द्वारा लिखित hindi sahitya ka itihas a history of Hindi literature नाम से प्रकाशित हुआ। और the modern vernacular literature of Hindustan जो है इसके लेखक जॉर्ज ग्रियर्सन माने जाते हैं। क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है ग्यारहवा सॉरी दसवां क्वेश्चन है, दस में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्या बताना है कि ग्रियर्सन कृत the modern vernacular literature of Hindustan का हिंदी अनुवाद किसने किया है? प्रियंका जी, पंकज जी बताइएगा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दस में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त। आप सभी का यहाँ पर ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त यहाँ पर सही आंसर होंगे। ग्रियर्सन द्वारा रचित the modern vernacular literature of Hindustan का हिंदी अनुवाद किशोरी लाल गुप्त ने hindi sahitya का प्रथम इतिहास नाम से किया है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है ग्यारहवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया देखिएगा, किस लेखक के इतिहास ग्रंथ में सर्वप्रथम hindi sahitya का काल विभाजन मिलता है? ग्यारह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। शिवसिंह सेंगर में महेश दत्त शुक्ल, सॉरी शिवसिंह सेंगर, महेश दत्त शुक्ल, मौलवी करीमुद्दीन, जॉर्ज ग्रियर्सन। वह लेखक आप सभी के लिए बताना है जिनके इतिहास ग्रंथ में सर्वप्रथम हिंदी का काल विभाजन मिलता है।
वंदना जी चयन करिएगा, सभी लोग बताएंगे। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण है, शेयर कर दीजिएगा इस एक बार इस क्लास को, सभी लोग जुड़ जाएं ताकि। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है ग्यारह में जॉर्ज ग्रियर्सन, डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। जॉर्ज ग्रियर्सन द्वारा किया गया काल विभाजन इस प्रकार माना जाता है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर क्या दिया गया है, बारहवां क्वेश्चन है, किस साहित्य इतिहास के लेखक ने काल विभाजन में कवियों के नाम का सर्वाधिक उपयोग किया है? बताइएगा। मिश्र बंधु, ग्रियर्सन, हरिऔध, श्याम सुंदर दास, बताइए किस साहित्य इतिहास के लेखक ने काल विभाजन में कवियों के नाम का सर्वाधिक उपयोग किया है? प्रमोद जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर मिश्र बंधु सही आंसर है बारह में। यहाँ से क्लास जो है सही चल रही है, आपके वहां पर हो गई हो, हो रही होगी सिग्नल की प्रॉब्लम थोड़ी सी, यहाँ से क्लास सही है। मिश्र बंधु आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। मिश्र बंधु हिंदी साहित्य इतिहास की परंपरा में मिश्र बंधुओं ने अपनी कृति में मिश्र बंधु विनोद में जो है लगभग पांच हजार कवियों को स्थान दिया है, जिसे आठ से भी जो है अधिक कालखंडों में व्यक्त किया गया। इस प्रकार मिश्र बंधु का काल विभाजन में कवियों के नाम का सर्वाधिक इन्होंने उपयोग किया है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है आप सभी का यहाँ पर तेरहवा क्वेश्चन है, मिश्र बंधु सॉरी मिश्र बंधु विनोद नामक हिंदी साहित्य के इतिहास के लेखकों के नाम बताना है। मिश्र बंधु माने जाते हैं। मिश्र बंधु कितने? तीन भाई थे। कौन कौन से तीन भाई थे ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। दीपक जी बिल्कुल, तो क्या होगा सही आंसर तेरह में चयन करिएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन पूछा जाता है मिश्र बंधु विनोद तीन भाई थे, कौन कौन से तीन भाई थे ये बताना है। तो गणेश बिहारी, श्याम बिहारी, सुखदेव बिहारी मिश्र अभी आप सभी के लिए बताया था। बी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर आप सभी का होगा। इन्होंने एक मिश्र बंधु नामक ग्रंथ लिखा था जिसके तीन भाग उन्नीस सौ तेरह में और चौथा भाग उन्नीस सौ चौंतीस में प्रकाशित हुआ था। यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ी सी आपके ब्लर हो गए हैं। क्वेश्चन आपका चौदह दिया है, मिश्र बंधुओं ने परिवर्तन काल की समय सीमा निर्धारित की है। थोड़ी सी वीडियो की क्वालिटी आप सभी लोग बढ़ा लें। मिश्र बंधुओं ने परिवर्तन काल की समय सीमा निर्धारित की है, कब से कब तक ये बताना है, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी का दिया गया है चौदह है और चौदह में आप सभी का सही आंसर है संवत अठारह सौ नब्बे विक्रमी से संवत उन्नीस सौ पच्चीस विक्रमी आप सभी का यहाँ पर ये वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। देखिएगा मिश्र बंधुओं ने जो है मिश्र बंधु विनोद में हिंदी साहित्य इतिहास का कालविभाजन इस प्रकार मिलता है। आरंभिक काल, आरंभिक काल में प्रारंभिक आरंभिक काल में पूर्व आरंभिक काल इसके अंतर्गत जो है इसकी समय सीमा मानी जाती है सात सौ से तेरह सौ तैतालीस विक्रमी संवत। उत्तर उत्तरारंभिक काल उन तेरह सौ तैतालीस, सॉरी सात सौ से तेरह सौ तैतालीस, फिर तेरह सौ तैतालीस से चौदह सौ चवालीस विक्रमी संवत। और माध्यमिक काल की जो पूर्व माध्यमिक काल की इन्होंने समय सीमा मानी है चौदह सौ पैंतालीस से पंद्रह सौ साठ विक्रमी संवत। और पूर्ण माध्यमिक काल की जो समय सीमा मानी है पंद्रह सौ इकसठ से सोलह सौ अस्सी विक्रमी संवत। और अलंकृत काल की इन्होंने जो है पूर्व अलंकृत काल, इसकी अवधि मानी है इन्होंने सोलह सौ इक्यासी से सत्रह सौ नब्बे। और उत्तर अलंकृत काल की जो अवधि मानी है वह सत्रह सौ इक्यानवे से अठारह सौ नवासी विक्रमी संवत। और यहाँ पर अज्ञात काल पर परिवर्तन काल जो है इन्होंने परिवर्तन काल की जो है इस प्रकार मानी है अवधि। मिश्र बंधुओं की पुस्तक हिंदी नवरत्न में इनमें से किस कवि को स्थान नहीं मिला है, वह कवि आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, चयन करिएगा, चयन करिएगा। क्या होगा सही आंसर? अंजू जी बहुत बढ़िया, सोलह में सॉरी पंद्रह में चयन करना है। मिश्र बंधुओं की पुस्तक हिंदी नवरत्न में किस कवि को स्थान नहीं मिला है? तो जायसी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। जायसी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। जायसी को स्थान नहीं मिला है। यहाँ पर आप सभी के लिए बताते हैं हिंदी नवरत्न ग्रंथ में वर्णित नवरत्न कौन कौन से हैं। तुलसीदास, सूरदास और देव, ये बृहत्तरी में आते हैं। और मध्यतरी में बिहारी, भूषण और केशव आते हैं। और लघुत्रयी में मतीराम, चंद्रबरदाई और हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये जो है इस प्रकार इन कवियों को स्थान मिला है। तुलसीदास, सूरदास, देव, बिहारी, भूषण, केशवदास, मतीराम, चंद्रबरदाई और भारतेंदु हरिश्चंद्र हिंदी नवरत्न में। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सोलहवां क्वेश्चन है। सोलह में बताने आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रथम उत्थान का समय कब से कब तक निर्धारित किया है। सोलह में सही आंसर चयन करिएगा, चयन करिए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। सोलहवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है सी वाला विकल्प है अठारह सौ अड़सठ से अठारह सौ तिरानवे आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सत्रहवां क्वेश्चन देखिएगा। सत्रह में बताना रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का आरंभ कब से माना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइएगा। लाइक भी अवश्य करते जाइए सभी लोग, बहुत सारे लोग जो हैं लाइक नहीं किया अभी तक, लाइक करते जाइए। और रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं इन्होंने हिंदी साहित्य का आरंभ कब से माना है ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आप सभी का सही आंसर है विक्रम संवत दस सौ पचासी, विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आरंभ विक्रम संवत 1050 से माना है। हिंदी साहित्य के 900 वर्ष के इतिहास को चार भागों में बांटते हुए रामचंद्र शुक्ल ने उनका नामकरण किया है। जैसे इन्होंने आदिकाल को कहा है वीरगाथा काल, और इसकी जो समय अवधि मानी है वह मानी है कब से कब तक। देखिएगा, आदिकाल को वीरगाथा काल कहा है इन्होंने, और विक्रम संवत 1050 से 1375 विक्रमी तक इसकी अवधि मानी है। पूर्व मध्यकाल को इन्होंने भक्ति काल का और इसकी जो अवधि मानी है विक्रम संवत 1375 से 1700। उत्तर मध्यकाल रीतिकाल, रीतिकाल को जो है 1700 से 1900 विक्रमी तक, और आधुनिक काल यानी कि गद्य काल की जो समय अवधि यहाँ पर दी गई है। इस प्रकार इन्होंने ये नामकरण किया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने काल और समय अवधि इनके अनुसार यहाँ पर दी गई है। हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन माने जाते हैं बताइए। आनंद जी 9 बजे भी क्लास होगी, 9 बजे भी आज जो है कुछ कारण से टाइम से क्लास नहीं हो पाई है, 9 बजे भी होगी और कल से 10 बजे भी जो है एक न्यू क्लास शुरू होगी। हिंदी साहित्य की भूमिका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया। hindi sahitya का सॉरी hindi sahitya की भूमिका सुमेलित करना है, चलिए सुमेलित कर देते हैं। 19 में आप सभी के लिए यहाँ पर पुस्तकें दी गई, उनके लेखक दिए गए हैं कि कौन सी पुस्तक किस लेखक की मानी जाती है, यहाँ पर कूट भी दिए गए हैं। सुमेलित कर दें। hindi sahitya ka itihas दर्शन, hindi sahitya ka itihas दर्शन के लेखक माने जाते हैं नलिन विलोचन शर्मा। अब हिंदी साहित्य के इतिहास का जो दर्शन करोगे वह किससे करोगे? लोचन से करोगे। लोचन से क्या हो जाएंगे? विलोचन, नलिन विलोचन शर्मा। भाषा काव्य संग्रह के रचनाकार कौन है? अब भी पढ़ा था, महेश दत्त शुक्ल। हिंदी भाषा और साहित्य के रचनाकार श्याम सुंदर दास। हिंदी भाषा और साहित्य, हिंदी भाषा और उसके साहित्य का विकास के रचनाकार अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध। तो विकल्प आपका ए वाला जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन यहाँ पर अगला क्या दिया गया है देखिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास किसकी रचना मानी जाती है। 20 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, चयन करिएगा सभी लोग। क्या होगा आप सभी का सही आंसर? हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 20 दिया गया है और डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी आपका सही आंसर होंगे, बिल्कुल सही। और सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। hindi sahitya ka itihas दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक अब भी पढ़ा नलिन विलोचन शर्मा जी का ये ग्रंथ माना जाता है। बाईसवां क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 20 यहाँ पर दिया गया है, 20 में आप सभी लोग चयन करिएगा, क्या होगा सही आंसर।
क्वेश्चन आपका यहाँ पर सॉरी बीस नहीं बाईस दिया गया है, बाईस में चयन करना है। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई थी, ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। तनु जी और आप सभी का सही आंसर है। कमला जी बाईस में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना पूछी गई है तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में श्याम सुंदर दास, पंडित राम नारायण मिश्र और ठाकुर शिव कुमार सिंह जी ने की थी। नागरी प्रचारणी सभा हिंदी भाषा और साहित्य तथा देवनागरी लिपि की उन्नति में प्रचार प्रसार करने वाली भारत की अग्रणी संस्था है। hindi sahitya के नियमन, नियंत्रण और संचालन में इस सभा का महत्वपूर्ण स्थान है और यहीं से हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किया गया और इस शब्दकोश के संपादक श्याम सुंदर दास थे। अगला क्वेश्चन, हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था से किया गया? तो अब भी पढ़ा अपन ने, नागरी प्रचारणी सभा। ये क्वेश्चन अब भी अपन ने यहाँ पर पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौबीस दिया गया है, hindi sahitya का बृहत इतिहास इस ग्रंथ का प्रकाशन किया था, किसने किया था ये चयन करना है। रविंद्र नियाजी, भारतीय भाषा परिषद कलकत्ता ने, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति बर्दा ने, हिंदुस्तानी एकेडमी इलाहाबाद ने, नागरी प्रचारणी सभा काशी ने। बताइएगा, चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर आप सभी का चौबीस है, चौबीस में डी सही आंसर है, नागरी प्रचारणी सभा काशी आप सभी का सलोनी जी सही आंसर होगा। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। फोर्ट विलियम कॉलेज जो है इसकी स्थापना संजू जी, ममता जी चयन करिएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि अठारह सौ ईस्वी यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर है। लॉर्ड वेलेजली ने जॉन गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में ओरिएंटल सेरेमनी सेमिनरी सेमिनरी में की स्थापना की। बाद में यही संस्था फोर्ट विलियम कॉलेज के रूप में परिवर्तित हो गई। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना टीपू सुल्तान पर ब्रिटेन के निर्णायक विजय की स्मृति में दस जुलाई अठारह सौ ईस्वी को मार्क्विस ऑफ वेलेजली ने की थी और गिलक्राइस्ट उसके हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष नियुक्त किए थे। उन्होंने हिंदी के शिक्षण के लिए दो भाषा पंडितों लल्लू लाल और सदल मिश्र की नियुक्ति की थी। सदल मिश्र की भाषा की विशेषता क्या है, ये चयन करना। पूर्वीपन, उर्दू की प्रमुखता, सहज एवं प्रभावमयी भाषा या फिर किस्सा गोई।
चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर 26 है और 26 में आप सभी का सही आंसर होगा पूर्वीपन। आपका ये वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। पूर्वीपन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है देखिएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन माने जाते हैं? 27 में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। बताइएगा किन की रचना है, क्या होगा सही आंसर? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन माने जाते हैं? तो इंसा अल्लाह खां आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। इंसा अल्लाह खां आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर रानी केतकी कहानी को अन्य नाम से जाना जाता है उदयभान चरित के नाम से। और लल्लू लाल जी की लल्लू लाल जी का सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है बताइएगा, चयन करिएगा। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है ये चयन करना है। तो लल्लू लाल जी का सर्वाधिक प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है कौन सा? विकल्प नंबर बी प्रेम सागर। प्रेम सागर कई बार अपन ने पढ़ा है, जिसमें सर्वाधिक प्रसिद्ध प्रेम सागर इनका ग्रंथ माना जाता है लल्लू लाल जी का। इनके ग्रंथ है राजनीति और सभा विलास, लाल चंद्रिका, माधव विलास, ब्रजभाषा व्याकरण आदि इनके महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं। उर्दू को यामिनी भाषा कहने का श्रेय किसको है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, उनतीस में बताइएगा। नए नए क्वेश्चन मिलेंगे अब आपके लिए, नई जो है वो अपन लेकर आए हैं, इसको जो है शुरू से अपन पढ़ रहे हैं hindi sahitya ka itihas से। और उर्दू को यामिनी भाषा कहने का श्रेय किसको है? क्वेश्चन नंबर उनतीस यहाँ पर दिया गया है। तो आप सभी का सही आंसर है लल्लू लाल। बी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। लल्लू लाल ने उर्दू को यामिनी भाषा कहा है। इनकी प्रमुख रचना प्रेम सागर, जिसमें प्रारंभिक खड़ी बोली के नमूने मिलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है, भाषा युग वशिष्ठ के लेखक कौन माने जाते हैं? तीस में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है क्वेश्चन नंबर तीस में विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है? राम प्रसाद निरंजनी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। राम प्रसाद निरंजनी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है भाषा योग वशिष्ठ के लेखक बताना है। सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। खड़ी बोली की पहली रचना आप सभी के लिए चयन करना, प्रेम सागर, नासिकेतोपाख्यान, ढोला मारुरा दोहा या फिर आशय। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है? खड़ी बोली की पहली रचना प्रेम सागर, नासिकेतोपाख्यान, ढोला मारुरा दोहा या फिर आशय। तो नासिकेतोपाख्यान आप सभी का सही आंसर है। हिंदी केंद्रीय हिंदी निदेशालय ने अपनी वेबसाइट पर हिंदी का उद्भव शीर्षक के अंतर्गत खड़ी बोली गद्य की पहली पुस्तक सोलह सौ तेईस ईस्वी में जटमलकृत गोरा बादल की कथा का उल्लेख किया है। केंद्रीय हिंदी निदेशालय के अनुसार प्रथम आधुनिक गद्यकारों में सदल मिश्र एवं लल्लूलाल दोनों शामिल हैं, जो पोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में एक साथ गए। वहां सदल मिश्र ने 1803 ईस्वी में नासिकेतोपाख्यान की रचना की और 1810 में लल्लूलाल प्रणीत प्रेम सागर का प्रकाशन हुआ। अतः आधुनिक गद्यकारों में नासिकेतोपाख्यान को ही खड़ी बोली की पहली रचना माना है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर बत्तीस यहाँ पर क्या दिया गया है, आधुनिक हिंदी साहित्य के इतिहास में राजा द्वय के नाम से व्याख्यात दो रचनाकार कौन हैं? वह दो रचनाकार आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा आधुनिक हिंदी साहित्य के साहित्य में राजा द्वय के नाम से दो व्याख्यात रचनाकार माने जाते हैं। और आप सभी का सही आंसर राजा लक्ष्मण सिंह और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, सी वाला विकल्प है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हिंदी के प्रथम गद्यकार आप सभी के लिए बताने कौन माने जाते हैं? बालकृष्ण भट्ट, लल्लूलाल, भारतेंदु, हरिश्चंद्र, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तैतीस में आप सभी के लिए चयन करना है और आप सभी का सही आंसर होगा रतिपाल जी, पुष्पराज जी। तो बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है, लल्लू लाल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, ढोला मारुरा दोहा में डोला के पिता का क्या नाम है? राजा जसवंत सिंह, राजा नल या फिर राजा जय सिंह या फिर राजा हरराज सिंह। नीलम जी, राखी जी, क्वेश्चन नंबर चौंतीस में आपके लिए चयन करना है। ढोला मारुरा दोहा में डोला के पिता का नाम बताना है, तो राजा नल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे, बिल्कुल सही। ढोला मारुरा दोहा नामक राजकुमार तथा मारवाड़ी या मारू नामक राजकुमारी की प्रेम कथा का काव्य है, जिसमें डोला के पिता का नाम राजा नल है और इस काव्य के मूल कवि कल्लोल हैं और तथा कालांतर में कुशल राय ने जो है इसमें कुछ विस्तार किया है।
यहाँ पर बताना है रत्नाकर जोपम, रत्नाकर जोपम कथा का संबंध किससे है? क्वेश्चन आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 35 यहाँ पर दिया गया है। ये क्वेश्चन आज का चैलेंज प्रश्न है, hindi sahitya ka itihas से संबंधित 35 क्वेश्चन थे। कल अपन पढ़ेंगे hindi sahitya की प्रमुख प्रवृत्तियों से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो कल जो है 9 बजे अपनी ये क्लास होगी। इसके बाद रात्रि में 10 बजे अपन पढ़ेंगे hindi sahitya के कवियों और लेखकों का जीवन परिचय। आप लोग बताइएगा कि रात्रि में 10 बजे क्लास ही रखी जाए या फिर दोपहर में 2 बजे। ये दो विकल्प में से आपको बताना है कि किस टाइम पर जो है क्लास रखी जाए। या तो रात्रि में आपकी 10 बजे क्लास होगी या फिर दूसरा विकल्प है आपके पास दोपहर में 2 बजे। इन दोनों में से किस समय आपके लिए क्लास जो है लाई जाए ये आपके लिए बताना है। और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर कर लें। hindi sahitya में 3000 प्रश्न की पीडीएफ जिनके लिए परचेस करना है, नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, संपर्क कीजिएगा सभी लोग। जिनके लिए परचेस करना है nine three double nine double five three nine double six पर आप संपर्क करिएगा। hindi sahitya के 3000 प्रश्नों की पीडीएफ आप सभी के लिए उपलब्ध है। वंदना जी, नीलम जी, पंकज जी, एस कल्पना जी और प्राया पंछी जी, संजू जी, रतिपाल जी, आनंद जी, भावना जी और लवली जी, आनंद जी, कमला जी, प्रमोद जी, कृष्णा जी, सलोनी जी, दीपक जी और पुष्पराज जी, संजू जी, अर्चना लोधी जी, वंदना जी, राखी जी, भावना जी, रतिपाल जी, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं 10 बजे। पराय पंछी जी, रविंद्र जी, 10 बजे ही जो है होगी, ज़्यादा समय की नहीं होगी। अपन एक एक रोज जो है एक कवि या लेखक का जीवन परिचय पढ़ेंगे तो जो है जल्दी ही जो है 15 20 25 30 मिनट की क्लास होगी। तो इतने में अपन एक कवि को जो है पूरा पढ़ लेंगे। कीर्ति जी, रतिपाल जी, तो रात्रि में कल से जो है अपनी क्लास शुरू हो जाएगी। नीरू जी, कीर्ति जी और राहुल जी, सलोनी जी, बिल्कुल ममता जी, कंचन जी, कल्पना जी, यानी सुनील जी, बहुत बढ़िया। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। रात्रि में 10 बजे ही जो है क्लास होगी, 9 बजे 10 बजे।
नौ बजे भी होगी। देखिए अब कल जो है, कल से आपकी जो क्लासों का टाइम होगा वह चार क्लासें आपकी लाइव क्लासों की बात बात कर रहे हैं। तो नौ सुबह नौ बजकर दस मिनट पर एक क्लास होगी, सुबह होगी नौ बजकर दस मिनट पर, फिर एक शाम को अपनी चार बजे होती है तो वो होगी, फिर एक नौ बजे होगी अपनी क्लास hindi sahitya की नौ बजे, नौ बजे के बाद एक जो है रात्रि में दस बजे होगी, जहाँ पर कवियों का जीवन परिचय अपन पढ़ेंगे। तो ये आपकी चार क्लास लाइव क्लास होंगी, जिनके लिए जो है टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िएगा, क्योंकि वहाँ पर आप सभी के लिए सभी क्लासों का नोटिफिकेशन दे दिया जाता है। तो उस क्लास और उस टेलीग्राम ग्रुप से सभी लोग जुड़ जाइएगा। आनंद जी दस बजे ही रखते हैं आनंद जी, बिल्कुल कल्पना जी बहुत बढ़िया। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रीति जी, मिलते हैं अगली क्लास में महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर के साथ। जय हिंद।